हेलो एवरीवन, तो आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो आज की इस video में बात करते हैं heart attack के बारे में। heart attack कैसे आता है, इसके लक्षण क्या है और इसके उपाय क्या है। कभी अचानक से किसी को heart attack आ जाए तो आपको क्या करना चाहिए, तो इस video में मैं पूरा बताऊंगा। अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी वीडियो देखने के लिए। heart attack के लक्षण क्या है? जब heart attack की आर्टरीज जो रक्त को सप्लाई करती है उनमें ब्लॉकेज होता है तो दिल का दौरा पड़ता है। heart attack के लक्षण क्या है? heart attack का सबसे प्राथमिक लक्षण है सीने में दर्द होना, अंजाइना पेन कहते हैं जिसे। यह एक प्रेशर, हैवीनेस या टाइटनेस जैसा महसूस होने लगता है, जो केवल लेफ्ट साइड की तरफ नहीं होता बल्कि बीच में या दाएं तरफ भी होता है। यह दर्द पेट के ऊपर की तरफ जाता है, कभी बाएं हाथ कंधे की तरफ, कई बार जबड़ों में या दांत में दर्द हो सकता है। यह दर्द चलने फिरने से ज़्यादा होता है या परिश्रम करने से बढ़ता है, थोड़ा आराम करने से कम होता है। सांस की तकलीफ और पसीना आना, कुछ लोगों को गैस की फीलिंग आती है, तो ये सारे heart attack के लक्षण हैं। जो लोग गैस होने के बारे में शिकायत करते हैं उनको वास्तविक heart attack की शिकायत हो सकती है। इसीलिए जब भी तकलीफ हो तो आपको नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए और तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। heart attack आने पर आप क्या करेंगे? अगर किसी को अचानक से heart attack आ जाए तो आपको क्या करना होगा? प्राथमिक, यदि आपके पास डिस्प्रिन टैबलेट, इकोस्प्रिन टैबलेट या एस्प्रिन टैबलेट है तो आपको इसे रोगी के देना चाहिए। डिस्प्रिन, इकोस्प्रिन या एस्प्रिन ये दवाएं रक्त के क्लॉटिंग को रोकती हैं। अगर किसी के घर में कोई heart attack पेशेंट हो तो सॉर्बिट्रेट की फाइव एम जी टैबलेट जीभ के नीचे रखनी है। इससे दर्द की तीव्रता थोड़ी कम हो जाती है। तुरंत नज़दीकी अस्पताल के एम्बुलेंस से संपर्क करना है। heart attack का ट्रीटमेंट क्या है? जब आप हॉस्पिटल पहुंच जाते हैं तो ट्रीटमेंट क्या होता है हॉस्पिटल में? जब पेशेंट अस्पताल में आ जाता है तो heart attack की शिकायत लेके डॉक्टर कहते हैं कि इसीलिए सबसे सही ट्रीटमेंट प्राइमरी angioplasty है। इसका मतलब यह है कि angiography करना, जिसमें ब्लॉकेज कहाँ है इसकी जांच की जाती है और जो ब्लॉक है उसे खोल के स्टेंट रखा जाता है, तो इसे प्राइमरी angioplasty कहा जाता है। यह काफ़ी अच्छी ट्रीटमेंट है क्योंकि इससे आर्टरी का ब्लड फ्लो पूरी तरह से रिस्टोर हो सकता है। angioplasty के कारण heart attack की पंपिंग दर बढ़ जाती है। जहाँ पे ये सेवाएं उपलब्ध नहीं होती वहाँ ऐसे मरीजों को आईसीयू में रखा जाता है ताकि क्लॉटिंग डिसॉल्व इंजेक्शन दिया जा सके। इस इंजेक्शन को फिब्रिनोलिटिक थेरेपी कहा जाता है। इस इंजेक्शन का लाभ 50% लोगों को होता है, जिनको नहीं हुआ तो उन्हें हायर सेंटर में शिफ्ट किया जाता है जहां angiography या angioplasty की जा सके। अगर आपको heart attack की समस्या है तो आप तुरंत अपने डॉक्टर से संपर्क करें। आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसी वीडियो देखने के लिए। Thanks for watching my video.